नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के 15 मिनट में 15 सवाल के इस खास सेशन में, जिसमें हम लोग आपके साथ में न्यूज़ डिस्कस करते हैं और उससे बनने वाली जो महत्वपूर्ण जानकारियां हैं उन्हें आपसे साझा करते हैं। तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ में। आपका पहला सवाल बना है आज का, हाल ही में किसने पहाड़ी राज्यों में अपनी परियोजनाओं में प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली स्थापित करने का फैसला किया है? तो मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, हाल ही में नंदा देवी के अंदर जो ग्लेशियर का विस्फोट हुआ था उसके कारण से एनटीपीसी के बहुत सारे कर्मचारी जो हैं वो जो वहां पर कार्य चल रहा था उसमें बह गए हैं और बहुत से सा, का साथी लापता हैं। तो उसको ध्यान में रखते हुए अब इन्होंने अपने हिल स्टेशंस के जो प्रोजेक्ट हैं वहां पर अर्ली वार्निंग सिस्टम स्थापित करने का निर्णय लिया है, ऐसा कहा गया है। तो मेरे प्यारे साथियों, एनटीपीसी जो आपके एनटीपीसी का मतलब क्या है, तो ये है आप लोगों की भारत की एक महारत्न कंपनी जो कि भारत में मतलब थर्मल और पेट्रोलियम एनर्जी के अंदर बहुत ज़्यादा कार्य करती है। एनटीपीसी की जो फुल फॉर्म है वो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है। और मेरे प्यारे साथियों, ये आगे से अपने जितने भी पॉइंट्स हिल स्टेशन पे हैं उन हिल स्टेशंस में जहां पर डिजास्टर आ सकती है वहां पर पहले से ही अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप करके रखेगी, ठीक है ना। आपको मालूम होना चाहिए कि जो ऋषि गंगा प्रोजेक्ट था जिसमें एनटीपीसी का प्रोजेक्ट था, काफी ज्यादा नुकसान वहां हुआ है। तपोवन और विशु नागद, हमने इसके ऊपर एक प्रॉपर सेशन भी किया हुआ है यूपीएससी पर, आप उसे देख सकते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, इन सब चीजों के लिए ये अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप करने जा रहे हैं। एनटीपीसी के चेयरमैन की बात की जाए तो गुरदीप सिंह एनटीपीसी के चेयरमैन हैं और इलेक्ट्रिसिटी विभाग के अंदर ये कार्य करती है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1975 में हुई थी, ठीक है। हाँ जी साथियों, आप लोगों के लिए जानकारी के रूप में मैं आपको बता दूं कि हमारे द्वारा आप लोगों के लिए free special classes Unacademy learning applications पर ली जा रही हैं। इन स्पेशल क्लासेस में मेरे प्यारे साथियों, हम लोगों ने आपको पढ़ाना है आज एशिया का मैप का पार्ट टू डिस्कस किया जाएगा। कल हमने पार्ट वन डिस्कस कर लिया था। और इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, टाइम याद रखिएगा मॉर्निंग दस बजे और मॉर्निंग ग्यारह बजे फ्री स्पेशल क्लासेस हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं। डन। तो ये दो तथ्य आप लोग अतिरिक्त रूप से याद रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त मेरे प्यारे साथियों, आप लोगों के लिए पेड बैचेस में हमारे द्वारा एसएससी के अंदर मेरा नया बैच आ चुका है वर्ल्ड ज्योग्राफी का, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये एसएससी कैटेगरी के अंदर आया है। अंकित टेन लगाने से टेन परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त होता है। भारत ने शहतूत बांध के निर्माण के लिए किस राष्ट्र के साथ समझौता किया है? तो मेरे प्यारे साथियों, your correct answer is Afghanistan. तो शहतूत डैम एग्रीमेंट किया है भारत ने अफगानिस्तान के साथ में, और यह मेरे प्यारे साथियों काबुल नदी पर बनाया जाएगा। अफगानिस्तान में कौन सी नदी पर? काबुल नदी पर बनाया जाएगा, जो कि यहाँ की जो प्रमुख पांच नदियां हैं अफगानिस्तान की उनमें से एक है। तो भारत अफगानिस्तान के अंदर जो डैम बनाने जा रहा है, लालंदर डैम के नाम से भी इसे जाना जाता है और शतूत नाम से भी इसे जाना जाएगा। और ये क्या काम करेगा? तो जो काबुल सिटी है वहां पर मेरे प्यारे साथियों पीने का पानी उपलब्ध कराएगा अफगानिस्तान के अंदर। तो भारत इसके अंदर मेरे प्यारे साथियों फंड उपलब्ध करा रहा है, ऐसा हमारे external affair minister Jaishankar Prasad ji के द्वारा कहा गया है। अगर आपको मालूम हो तो भारत ने एक डैम ऑलरेडी यहां बना रखा है जिसका नाम सलमा डैम है। तो सलमा डैम के बाद ये भारत का दूसरा मेजर प्रोजेक्ट है जो यहां पर होने जा रहा है। तो सलमा डैम, सलमा के बाद शहतूत डैम, ये दो बात आप याद रख सकते हैं। बात की जाए काबुल क्या है, तो मेरे प्यारे साथियों अफगानिस्तान की राजधानी है। यहाँ की मुद्रा जो है वो अफगान अफगानी है। प्रेसिडेंट यहाँ के अशरफ गनी है और ये एशिया का ही हिस्सा कंसीडर किया जाता है। अगर आपको अफगानिस्तान जाना हो तो भैया चाबहार पोर्ट के नीचे रास्ता पकड़ो और यहां से सीधे अफगानिस्तान पहुंच जाइए। तो भारत के द्वारा चाबहार का विकास भी किया जा रहा है। हाल ही में किस देश ने म्यांमार के साथ संबंधों को सस्पेंड कर दिया है? मतलब मेरे प्यारे साथियों ये बहुत ही अल्टीमेट न्यूज कहीं कंसीडर की जा सकती है। रीजन क्या है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में कि आपके यहां पर कू हो गया है, लोगों ने विद्रोह कर दिया है, तो ऐसी स्थिति में न्यूजीलैंड ने म्यांमार से कहा है कि हम आपके साथ कोई भी व्यवस्था नहीं रखेंगे। क्यों? क्योंकि हम एक डेमोक्रेटिक सरकार के साथ ही अपनी सत्ता चला सकते हैं। याद रखिएगा न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री का नाम जेसिका आर्डेन है। बहुत ही मतलब रिनाउंड महिलाओं में से कंसीडर की जाती हैं, प्रभावशाली महिलाओं में कंसीडर की जाती हैं। और ऐसा कहा है क्योंकि यहां पर मिलिट्री लीडर्स अपना काम चला रहे हैं और हम लोकतंत्र का ही समर्थन करते हैं, तो ये कहा जाए कि दुनिया में पहला देश जिसने म्यांमार के साथ अपने सारे डिप्लोमेटिक टाइज खत्म कर दिए हैं, पॉलिटिकल टाइज खत्म कर दिए हैं, उसका नाम हुआ है न्यूजीलैंड। और मेरे प्यारे साथियों न्यूजीलैंड ने कहा है कि वो ह्यूमन राइट काउंसिल से निवेदन करेगा कि वो म्यांमार के मसले के ऊपर डिस्कशन करे। तो ये अपने आप में बहुत ही अल्टीमेट बात है। याद हो तो न्यूजीलैंड है कहां पर? पैसिफिक ओशन में स्थित देश है। आपको मालूम हो तो आठवां कॉन्टिनेंट जिसे आप जीलैंडिया के नाम से जानते हैं वो इसी के लिए डिस्कस किया जा रहा था। वैसे साथियों 700 आइलैंड से मिलकर के बना हुआ है ये। इसकी राजधानी मेरे प्यारे साथियों वेलिंगटन है। इसका जो सबसे बड़ा शहर है उसका नाम ऑकलैंड है और यहाँ पर जो करेंसी चलती है वो न्यूजीलैंड का डॉलर चलती है। ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। ठीक है बेटा, न्यूजीलैंड कहाँ है? तो ओशिनिया, ये रहा ऑस्ट्रेलिया, इसके बगल में न्यूजीलैंड, इनके मध्य में ये ऊपर की तरफ उत्तर, नीचे की तरफ दक्षिण, ये पूरब, ये पश्चिम, इनके बीच में मेरे प्यारे साथियों कुक स्ट्रेट पाई जाती है। यहाँ का सबसे ऊंचा पर्वत भी कुक पर्वत के नाम से जाना जाता है।
913 करोड़ रुपए में कौन सा मंत्रालय मजबूत करने के लिए समर्पित किए गए हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में पंचायती राज मिनिस्ट्री के लिए 913.43 करोड़ रुपए बजट में आवंटित किए गए हैं पंचायती राज मिनिस्ट्री के लिए। याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के द्वारा 913.43 करोड़ रुपए बजट में डेडिकेट किए गए हैं। ये लास्ट टाइम के बजट से 32% ज्यादा है। लास्ट टाइम मात्र पांच सौ तिरानवे करोड़ रुपए पंचायती राज के लिए रखे गए थे, इस बार 913 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। कौन सी योजना कार्यान्वित करेंगे ये? तो राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान चलाएंगे। इसके साथ साथ 200 करोड़ रुपए स्वामित्व योजना, अगर याद हो तो स्वामित्व योजना भारत सरकार के द्वारा चलाई गई वो योजना है जिसमें कि लोगों को उनकी लैंड की होल्डिंग, कि भाई ये जमीन आपसे ही बिलोंग करती है, इसके लिए एक उनको आ, मतलब अधिकार पत्र दिया जाता है, जिसे रिकॉर्ड लेटर भी आप कह सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तथ्य आप याद रख सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा अपने बजट स्पीच में यह कहा गया था कि वो राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान को प्रमोट करेंगे और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के लिए यह कार्य किया जाएगा। तो राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के बारे में कुछ मैं एडिशनल तथ्य आपको बता दूं, क्या है ये योजना। तो मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहली बात तो इसकी स्थापना कब हुई, तो 24 अप्रैल 2018 को हुई थी। इसके अंतर्गत किया क्या जाएगा मेरे प्यारे साथियों, यहां पर यह कहा गया था कि भारत में लगभग 2.55 लाख यानी 2.5 लाख पीआरआई, पीआरआई बोले तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां पर सतत विकास, सतत विकास गोल कितने हैं हमारे 17, उनको कैसे स्टेब्लिश किया जाए इसके बारे में कार्य किया जाएगा। ये हर राज्य में और सभी यूनियन टेरिटरीज में एक्सटेंड किया जाएगा और सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति करने के लिए 5 साल का समय यानी 2022 तक का समय लिया गया है। सरकार का मानना है कि इसकी वजह से बहुत सारे कार्य किए जा सकेंगे, जैसे पंचायतों का ई पंचायत में कन्वर्ट किया जाना, पंचायतों को अच्छे कार्य करने के लिए इंसेंटिवाइज करना, ऐसे कार्य पंचायतों को आवंटित किए जाएंगे। रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में एक सॉफ्टवेयर परिभाषित रेडियो सामरिक जहाज वहन प्रणाली की खरीद के लिए किसके साथ अनुबंध किया है? तो मेरे प्यारे साथियों, भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के साथ में डिफेंस मिनिस्ट्री ने ship borne modern radio system के लिए डील किया है 1000 करोड़ में। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो है वो एक सॉफ्टवेयर बनाएगा radio tactic ship borne system को बताने के लिए, 1000 करोड़ रुपए इसका खर्चा आएगा। बात की जाए भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की, तो मेरे प्यारे साथियों इसका मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में है। याद करिएगा, अभी थोड़े दिन पहले आपने एचएएल का मुख्यालय भी यहीं पढ़ा है। 1954 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके चेयरमैन और एमडी कौन है? एमवी गौतमा इसके मेरे प्यारे साथियों एमडी हैं।
कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग में फिर से शामिल होने जा रहा है? यूएसए, अमेरिका मेरे प्यारे साथियों यहां पर फिर से शामिल होने जा रहा है। यूएस ने कहा है कि वो यूएन राइट काउंसिल के अंदर वापस शामिल होगा। क्यों ये बात महत्वपूर्ण है, मैं आपको बताना चाहूंगा मेरे प्यारे साथियों। ये बात इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत लंबे समय तक ये प्रथा बनी रही थी। क्या प्रथा बनी रही थी कि साहब जो यूएस है वो डोनाल्ड ट्रंप के शासनकाल में साथियों बाहर निकल गया था यूएनएचआरसी से, लेकिन अब बाइडेन सरकार का आना है और उनका कहना है कि ह्यूमन राइट काउंसिल में हम फिर से आएंगे और तीन साल का जो हमारा मतलब टर्न है उसे हम पूरा करेंगे। तो ये एक अच्छी बात है। मैं आपको बता दूं यूएनएचआरसी का ऑफिस मेरे प्यारे साथियों जिनेवा में है और यहां पर आपको जान लेना चाहिए कि जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और मेरे प्यारे साथियों इसकी स्थापना 15 मार्च 2006 को हुई थी। यूएसए के बारे में तो आप जानते ही हैं, यहाँ नए राष्ट्रपति जो छियालीसवें राष्ट्रपति हैं वो जो बाइडेन हैं और ये अमेरिका में स्थित है। हाल ही में किस देश ने 2021 में ब्लूमबर्ग सूचकांक का नेतृत्व किया है? किसने मेरे प्यारे साथियों लीड किया है? तो South Korea lead the innovation as US exit the top 10। क्या है मेरे प्यारे साथियों, ब्लूमबर्ग ने इनोवेशन इंडेक्स निकाला और उस इनोवेशन इंडेक्स में नंबर वन पर रहा है साउथ कोरिया। नवाचारों के क्षेत्र में 60 इकोनॉमीज के भीतर मेरे प्यारे साथियों नवाचारों की लिस्ट दी गई। उन नवाचारों की लिस्ट में मेरे प्यारे साथियों जो नवाचार सबसे ज्यादा देखे गए वो कोरिया में, साउथ कोरिया में, फिर सिंगापुर में मेरे प्यारे साथियों नंबर दो पर नवाचार नोटिस किए गए हैं। तो ये अपने आप में एक जबरदस्त बात है जो आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये नवाचारों के बारे में मैंने आप लोगों को जानकारी दी। टॉप टेन में अमेरिका खुद भी शामिल यहां पर नहीं है, तो ये आपके सामने अतिरिक्त रूप से बात हो जानी चाहिए। तीसरा जो देश यहां पर टॉप पर रहा है वो मतलब तीसरे नंबर पर जो रहा है वो सिंगापुर है, चौथे नंबर पर जर्मनी रहा है, पांचवें नंबर पर स्वीडन, छठे नंबर पर डेनमार्क, सातवें नंबर पर मेरे प्यारे साथियों इजराइल रहा है नवाचारों के मामले में, आठवें नंबर पर फिनलैंड, नवें में नीदरलैंड और मेरे प्यारे साथियों इस प्रकार से कुल मिलाकर दसवें नंबर पर ऑस्ट्रेलिया रहा, ऑस्ट्रिया रहा है, जिसकी राजधानी वियना है, ठीक है ना। चाइना जो है मेरे प्यारे साथियों वो सोलहवें नंबर पर पहुंचा है और भारत पचासवें नंबर पर पहुंचा है नवाचारों के मामले में, ठीक है। तो दक्षिण कोरिया जो है वो नंबर वन पर रह गया है, इस तथ्य को आप लोग याद रख सकते हैं, जिसकी राजधानी सियोल है। साउथ कोरिया वॉन यहां की मुद्रा है। अड़तीस पैरेलल जो है वो नॉर्थ कोरिया को साउथ कोरिया से पृथक करता है। किस राज्य सरकार ने आंध्र प्रदेश के साथ सीमा विवाद के कारण सुप्रीम कोर्ट जाने का निर्णय लिया है? तो नन अदर देन उड़ीसा। मेरे प्यारे साथियों, हमने सात बजे वाले सेशन में ये प्रॉपर आपको इशू भी समझाया है। उड़ीसा ने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएगा बॉर्डर डिस्प्यूट के ऊपर, ठीक है। तो ऐसा करने जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहां पर आंध्र प्रदेश ने यहां पे मतलब कात्या नामक एक पंचायत है कोरापुट डिस्ट्रिक्ट के अंदर, भैया वहां पर इलेक्शन डिक्लेयर कर दिए।
जगह है उड़ीसा की, इलेक्शन आंध्र प्रदेश ने डिक्लेयर कर दिया। तो भाई ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट जाने का रास्ता अपनाएगा उड़ीसा, ये तथ्य आपको याद रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या बना है, इससे पूर्व उड़ीसा के बारे में बातें और जान लीजिए। राजधानी भुवनेश्वर, गणेशी लाल गवर्नर, नवीन पटनायक चीफ मिनिस्टर हैं। भीतरकनिका सिमलीपाल यहाँ के प्रमुख वो हैं। उड़ीसा मेरे प्यारे साथियों चार राज्यों के साथ बॉर्डर साझा करता है, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। तीस जिले हैं जिसमें से दस विवादित हैं। मत्स्य केंद्र बनाने के लिए केंद्र सरकार ने किस राज्य में चार सौ करोड़ रुपए निवेश की बात की है? तो मेरे प्यारे साथियों फिशरीज मिनिस्टर हैं भारत के गिरिराज सिंह, उन्होंने चार सौ करोड़ रुपए लगाने की बात करी है गोवा के भीतर। तो ये याद रखिएगा, फिशरीज हब बनाने की बात की गई है गोवा को, ये याद करिएगा मछली के लिए, मतलब इसको एक प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित करने की बात की है। गोवा जिसकी राजधानी पणजी है, भगत सिंह कोश्यारी जो कि गवर्नर हैं आपके महाराष्ट्र के, वो यहाँ के भी गवर्नर हैं। प्रमोद सावंत यहाँ के सीएम हैं। लोकसभा में दो, राज्यसभा में एक और विधानसभा में यहाँ पे चालीस सीटें हैं। राष्ट्रीय उद्यान मोलेम है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने किस स्थान पर जनरल के एस थिमैया को संग्रह समर्पित एक संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो मेरे प्यारे साथियों प्रेसिडेंट ने हाल ही में कोडागू जनरल थिमैया के लिए मादिकेरी के अंदर एक आ, मतलब कर्नाटका के अंदर एक म्यूजियम समर्पित किया है। ये कर्नाटक में पैदा हुए थे कोडागू के भीतर। General Thimayya chief of army staff रहे थे सत्तावन से इकसठ के बीच में। और मेरे प्यारे साथियों ये इनकी याद में यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों वो किया गया है, ठीक है ना। तो जनरल थिमैया म्यूजियम बनाया जाएगा लोगों के लिए कर्नाटक में, जहां की राजधानी बेंगलुरु है। वजुभाई वाला governor, chief minister B S Yediyurappa हैं। कर्नाटक के बाद आगे चलते हैं, कौन सा राज्य one pension one nation one ration card प्रणाली को पूरा करने वाला बारहवां राज्य बन गया है? यानी one ration one nation one ration card का मतलब क्या हुआ? आप एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहे हैं तो आप वहां पर भी राशन प्राप्त कर सकते हैं। तो राजस्थान बारहवां राज्य बन गया है जिसने कि मेरे प्यारे साथियों one nation one ration card scheme को अपने राज्य में भी इंप्लीमेंट कर लिया है। अगर बात की जाए अब तक कितने राज्य इस कार्य को कर चुके हैं, तो आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, त्रिपुरा और उत्तर प्रदेश इस कार्य को पूरा कर चुके हैं, ठीक है ना। तो ये तथ्य आप लोगों को याद रहना चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें कि यूनियन गवर्नमेंट ने इसको कब लॉन्च किया, तो दो हज़ार उन्नीस में इसको लॉन्च किया था। रीजन क्या था? रीजन ये था कि बहुत सारे हमारे प्रवासी मजदूर एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, राशन कार्ड के अभाव में दूसरी जगह वो राशन प्राप्त नहीं कर पाते हैं। लेकिन अब इसके बाद से यह कार्य आसान हो जाएगा, कहीं एक जगह का मजदूर दूसरी जगह जाकर राशन प्राप्त कर सकेगा। मेरे प्यारे साथियों, बात की जाए निम्नलिखित में से कौन रंग विदूषक का संस्थापक और रंगमंच निर्देशक पद्मश्री है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो मेरे प्यारे साथियों बंसी कौल का हाल ही में मेरे प्यारे साथियों निधन हो गया है। ये काफ़ी ज़्यादा फिल्मों के अंदर काफ़ी नोन थे। इनके द्वारा बहुत सारे थिएटर्स, बहुत सारी फिल्मों में कार्य किया गया। उन्नीस सौ पचानवे में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और 2014 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 2016-17 में राष्ट्रीय कालिदास पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया गया था। आईसीसी ने किसे अपना वैश्विक साझेदार घोषित किया है? मेरे प्यारे साथियों, आईसीसी ने अपना अनाउंस किया है बाईजूस को as a partner until 2023। ये ऑल्सो आईसीसी के जितने भी इवेंट होंगे, ये एक ऑनलाइन कंपनी है मेरे प्यारे साथियों, और ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को भी होस्ट करेगा, women world cup in New Zealand को भी ये होस्ट करने वाला है। ये तथ्य आप याद रख सकते हैं। बाईजूस को as a global partner till 2021 से 2023 के बीच में इसे कवर किया गया है, ठीक है ना। तो ये आप याद रख सकते हैं। आईसीसी इवेंट के अंदर वर्ल्ड कप जो है उसको भी, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को भी और वुमेन्स वर्ल्ड कप जो न्यूजीलैंड में होने वाला है उसको ये वो करने वाला है। बायजूस का भी हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसके फाउंडर का नाम बायजू रविंद्रन है। सीईओ भी यहाँ के बायजू रविंद्रन ही हैं। यहाँ से आगे बढ़ते हैं। हाल ही में बाबा आमटे को की पुण्यतिथि किस दिन मनाई गई? तो मेरे प्यारे साथियों, बाबा आमटे की पुण्यतिथि फरवरी 9 को मनाई गई। महाराष्ट्र के स्टेट के डिप्टी सीएम के द्वारा इसको मनाया गया था। इनकी मृत्यु जो है बाबा आमटे की 2008 में हो गई थी। ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। ये लोगों में कुष्ठ रोग से पीड़ित जो लोग हैं उनके बीच उनके बीच में उनके बीच में मतलब जन जागृति फैलाते थे। कुष्ठ रोग से निपटने में लोगों के मन में मतलब प्रेरणा का संचार करते थे। इन्हें आधुनिक भारत का गांधी भी कहा जाता है। 2021 में रिकॉर्डिंग के लिए कौन सा क्रिकेट संघ ड्रोन का उपयोग करेगा? तो मेरे प्यारे साथियों, बीसीसीआई ने कहा है कि अब वो एरियल फिल्मिंग भी करेगा, यानी कि आसमान में से भी फोटो रिकॉर्ड करेगा और इसके लिए वो ड्रोन का उपयोग करेगा। तो लाइव एरियल सिनेमेटोग्राफी के लिए ड्रोन की तैनाती की बीसीसीआई ने अब अनुमति दे दी है, यानी कि पूरी तरह परिचालन को मंजूरी दे दी गई है। दिसंबर इक्कीस से जो है मतलब यहाँ पर इसकी परमिशन मांगी गई थी बीसीसीआई के द्वारा। बीसीसीआई के वर्तमान में प्रेसिडेंट सौरव गांगुली हैं, वाइस प्रेसिडेंट राजीव शुक्ला हैं, जय शाह वर्तमान में इसके सेक्रेटरी हैं। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुई थी। आपको ये पूरा कंटेंट मेरे Telegram channel Ankit Avasthi sir पर मिल जाएगा। अगर आप इस पर जुड़ना चाहें तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल के ऊपर आपको पूरी मेरी क्लास की पीडीएफ और सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाता है। आपका दिन मंगल में हो। मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज करके आप मेरी तमाम क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। धन्यवाद।